हेलो दोस्तो मैं उपवन्दिप सिंग और आज की वीडियो में हम लग बात करने वाले हैं रास्पेरी पाई 4 के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं तो जैसे कि हम सभी को पता है लेटेश्ट रास्पेरी पाई 4 लाँच हो चुका है 24 जून 2019 को और आज सबसे पहले मैं DNA Tech India की वेबसेट से उसे खरीदने वाला हूँ जैसे कि आप देख सकते है रास्पेरी पाई 4 का कोस्ट 5230 रुपई के लगबग है चलिए इसके जो कुछ की फीचर्स है वो डिसकस करते हैं नए रास्पेरी पाई 4 वन पॉन पॉन पाई गीगाहर्ट्स कौड कोर प्रोसेसर के साथ आता है इसके अंदर आपको बहुत अलग-अलग वेरियंट्स मिलते हैं 1GB RAM, 2GB RAM और 4GB RAM Raspberry Pi 4 को 4K डिस्प्ले का सपोर्ट है अगर आप एक डिस्प्ले यूज करते हैं तो आप उसे 4K 60fps पर चला सकते हैं और अगर आप 2 4K मोनिटर्स यूज कर रहे हैं तो आप उन्हें 30fps पर चला सकते हैं आपको आपके मोनिटर Raspberry Pi 4 के साथ कनेक्ट करने के लिए उन्हें Micro HDMI Connectors को कनेक्ट करना होगा इसके इंदर दिया गया Wireless Communication, Bluetooth 5.0 और Dual Band Wi-Fi को सपोर्ट करता है नया Raspberry Pi आपको 2 2.0 के USB Ports और 2 3.0 USB Ports देता है इसके अंदर आपको Gigabit Ethernet, Camera Serial Interface और Display Serial Interface भी मिलता है Raspberry Pi 4 को चालो करने के लिए आपको Type-C Cable लगेगी बिकाज उन्होंने जो पुरा ना Micro USB B का कनेक्टर धा उसे Type-C Ports से चेंज कर दिया है नया Raspberry Pi 4 के साथ नया हार्डवेर ही नहीं बल्कि सौफ्ट्वेर भी लाँच हुआ है ये सौफ्ट्वेर का नाम है Raspian Buster ये एक नया Operating System है Raspberry Pi के लिए ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को शेर कीजिए और लाइक कीजिए थैंक्यू